तो वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो गया था, राइट, ध्यान नहीं गया। सो, मैं बता रहा था आपको कंडक्शन, ये तो है आपका एग्जाम्पल कि आप कहते हो कि हाँ सर बल्ब को लगाया हमने और बल्ब जल रहा है, लाइट हमने दी एंड सो ऑन। लेकिन यहाँ पर जो हमारा कंसेप्ट है वो हमें किससे समझना है, वो समझना है बाय the following method जो हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक में किए, राइट। अब इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में हमने, मैंने कितनी कितनी सी बातें की, किसी चीज़ को रगड़ने से, किसी चीज़ को टच करने से, ठीक है। अब मान लो आपने ग्लास को ही सिल्क के साथ रगड़ा तो उसके कारण क्या हुआ, चार्ज का ट्रांसफर हुआ ना, बाय the rubbing हुआ, यानी कि अच्छे तरीके से हुआ और टचिंग से हुआ, तो ये एक तरह का कंडक्शन हो सकता है। लेकिन सबसे अच्छा कंडक्शन क्या है कि जब आपने गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप को किसी वायर के नीचे रखा और हमने उसको टच कराया तो ये इसका कंडक्शन का एग्जाम्पल हो गया, यानी कि वायर में जितने भी क्या थे इलेक्ट्रॉन थे वो ट्रांसफर होकर किस में आ गए, इस गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप में आ गए। Are you getting my point? अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा कंसेप्ट है इसके बाद है इलेक्ट्रिफिकेशन बाय the friction. अब फ्रिक्शन के कारण, यहाँ से क्वेश्चन है भाई एक नंबर का, फ्रिक्शन के कारण जो है वो कैसे जो है वो टर्म्स हमारे सामने आती हैं। अब फ्रिक्शन का मतलब क्या होता है, दो चीज़ों की रबिंग, यानी किसी चीज़ को दूसरी चीज़ के साथ रगड़ना, वो फ्रिक्शन कहलाता है। अब फ्रिक्शन से हम इसको कैसे जज कर सकते हैं कि हाँ कोई चार्ज आया कि नहीं आया। मैं आपको इसको थोड़ा सा डिफाइन कर देता हूँ इंग्लिश में। The electricity produced due to the rubbing of two suitable material, दो स्टेबल मटेरियल के बीच जब रबिंग होती है तो उसके कारण क्या बनता है, फ्रिक्शन बनता है। और ये फ्रिक्शन जो है वो बहुत अलग-अलग चीज़ों में बन सकता है, जैसे कोई fur हो गया, राइट, ग्लास हो गया, राइट, ebonite हो गया, राइट। इसके अलावा और भी बहुत सारे हैं। मैं आपको एक छोटी सी टेबल डिज़ाइन करके दिखा देता हूँ। आपको ये टेबल जो है रिमाइंड करनी है और याद भी करनी है। इस टेबल में मैं आपको मेन मेन से चार्ज बता देता हूँ जो अक्सर आपके एग्ज़ाम में या असाइनमेंट में दिए होते हैं, राइट। एक को हम मानेंगे पॉजिटिव चार्ज, ये वाला हिस्सा पॉजिटिव का होगा, ये वाला हिस्सा नेगेटिव का होगा, राइट। अब पॉजिटिव के हिस्से में देखते हैं क्या है। ये बोला जाता है कि जब भी हम ग्लास को, किसको, ग्लास की कोई रोड या ग्लास जो होता है, राइट, ये गिलास नहीं है, ये ग्लास है, किसी सिल्क के साथ रब करते हैं तो glass rod हमेशा पॉजिटिव चार्ज लेता है और सिल्क हमेशा नेगेटिव चार्ज लेता है। ये हमने अभी पढ़ा था थोड़ी देर पहले जस्ट। इसके अलावा जब हम fur को जो है, fur किसके साथ, ebonite के साथ, राइट, रगड़ते हैं तो इसके कारण जो बनेगा that is the another charge, यानी कि fur पे पॉजिटिव आएगा, ebonite पे नेगेटिव आएगा। कैसे याद रखना है, देखो ऐसे याद करना है, A B C D E F, ये देखो E F, E for ebonite, F for fur, यानी कि ebonite हमेशा fur से ही रब होगी और ग्लास जो है वो सिल्क से होगा। सम टाइम क्या होता है, बच्चे जो ebonite को सिल्क के साथ कर देते हैं तो वहाँ पर कॉम्बिनेशन बिगड़ जाता है। अब किसी को समझ नहीं आता कि कौन इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा कौन गेन करेगा, तो इनके बीच कुछ ना कुछ अमाउंट की रिपल्सन पैदा हो जाएगी, राइट। इसके अलावा वूल, वूल को देख लो आप, वूल को रब करोगे, राइट, किसके साथ, प्लास्टिक के साथ। वूल हमेशा प्लास्टिक के साथ ही रब होनी है, ठीक है ना। इसके अलावा लास्ट जो है हमारा वो ड्राई हेयर्स ले लो आप, राइट, ड्राई हेयर्स क्योंकि कंघी जो है वो ड्राई में से ही चलेगी भाई, ऐसा नहीं है कि भीगे हुए बालों से कंघी चलाओगे तो बेटे बाल थोड़े से कम हो जाएँगे, राइट, पहले से थोड़े कम हो जाएँगे। तो अगर आप इसको रब करते हो किसके साथ, कोम के साथ, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर भी कुछ चार्ज बनने वाला है। So that was the term जो हमने डिस्कस की थी, या फिर that was the experience जो आपने पहले भी लिए होंगे, राइट। अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट टॉपिक जो है उसको समझते हैं। कुछ कॉमन एग्जाम्पल हैं फ्रिक्शनल के, जैसे कि कोम वाला हो गया, राइट। किसका, कोम को अगर आप रब करते हो किसी चीज़ के साथ, किसके साथ, तो उसके कारण जो है उसमें फ्रिक्शन बनता है। और फ्रिक्शन से क्या देखा आपने कि कोम जो है हमेशा वो डस्टी होते हैं। रीज़न क्या है, क्योंकि वो अपने साथ जो है वो किसी डस्ट पार्टिकल को अट्रैक्ट कर लेते हैं। इसके अलावा और क्या हो सकता है, आपने ये भी देखा होगा कि जब हम किसी इलेक्ट्रिक आयरन को जो है वो पेपर पे लगाते हैं तो उसके कारण आयरन जब उसके ऊपर चलता है तो वो पेपर जो है वो इलेक्ट्रीफाइड हो जाता है, यानी कि उस पर चार्ज आ जाता है, तो वो भी छोटे छोटे पार्टिकल को अट्रैक्ट कर लेता है। इसके अलावा जब आपने ये भी सुना होगा कई बार, जो आपके एयरक्राफ्ट होते हैं, right, aircraft do you know, aircraft जब लैंड करते हैं तो लैंडिंग के टाइम उनके टायर में बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन होता है, और इसी फ्रिक्शन के कारण क्या है, टायर जो जल्दी घिसना शुरू हो जाते हैं। तो हम टायर इस हिसाब से डिज़ाइन करते हैं कि ताकि उनके ऊपर जो चार्ज आता है वो सारे का सारा कहाँ जाता रहे, ड्रेनेज होता रहे, नीचे जाता रहे, राइट। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है, ये तो छोटे छोटे से टॉपिक थे, यहाँ से एक नंबर का क्वेश्चन आ सकता है यहाँ से, तो इसको ध्यान से कर लेना। टॉपिक का नाम है charging by induction. Charging by induction बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मुझे बहुत अच्छा लगता है भाई, आपको भी अच्छा लगना चाहिए because हम एक ही जैसे तो हैं। तो अब देखते हैं देसी भाषा में इसको समझने की कोशिश करते हैं। इंडक्शन का मतलब होता है जैसे आपको किसी को थप्पड़ मारना है लेकिन वो टच ना हो भाई बंदा, ध्यान रहे, थप्पड़ भी लगना चाहिए और टचिंग भी ना हो। तो इसका सीधा सा सोल्यूशन है कि ईंट फेंक के मारो उसके ऊपर। क्यों, थप्पड़ तो लगेगा नहीं, इतना लंबा हाथ तो है नहीं कि उसको दिखे भी ना। तो हम उसको क्या कर सकते हैं, किसी पत्थर से हिट कर सकते हैं, कोई पत्थर फेंक सकते हैं, कोई छोटी मोटी कंकर फेंक सकते हैं। तो इससे क्या होगा, यहाँ पर आपका फोर्स जो है वो ट्रांसफ़र हो जाएगा। लेकिन हमें यहाँ पर फोर्स ट्रांसफ़र नहीं करना, हमें यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र करना है, और वो भी कैसे, बिना किसी टचिंग के। तो पॉसिबल नहीं है वैसे तो, लेकिन फिजिक्स जो है वो भली भली चीज़ों को पॉसिबल कर देती है। कहते हैं कि जो दिखता है वो फिजिक्स है, जो नहीं दिखता वो केमिस्ट्री, बायो एंड समथिंग है। तो अब हमें दिख रहा है, चार दिख रहे हैं ना, इलेक्ट्रॉन ये रहे, देखो इलेक्ट्रॉन किसकी दुकान पे मिलते हैं वो आपको पता होगा। अब हम इस मेथड को पढ़ने वाले हैं। The process by which charge body makes a conductor, right, makes a conductor charge without physical contact. यानी कि जब भी कोई बॉडी जो है किसी कंडक्टर को चार्ज कर दे बिना किसी फिजिकल कॉन्टैक्ट के, उसको हम कहते हैं चार्जिंग बाय द इंडक्शन। अब इसमें आपको क्या चाहिए, इसके लिए आपको पाँच स्टेप करने होंगे। पहला स्टेप, दूसरा स्टेप, तीसरा, फोर्थ, फिफ्थ, क्वेश्चन कंप्लीट। यानी कि ये पाँच स्टेप आपको समझने हैं। तो पहला स्टेप समझते हैं। सबसे पहले आपको कोई भी एक रोड लेनी है। अब उसने ये नहीं बोला कि कौन से चार्ज की करनी है, आपको सिर्फ एक रोड लेनी है, उसको एक इंसुलेटिंग स्टैंड पर रखना है, राइट। ये आपने एक रोड ले ली, ठीक है। अब इस रोड पे कोई चार्ज नहीं है तो इसको हम कह देते हैं न्यूट्रल। ये है न्यूट्रल कंडक्टर, राइट। अब न्यूट्रल कंडक्टर का मतलब क्या है, अभी तो हमें पता ही नहीं है कंडक्टर है कि नहीं, क्योंकि कंडक्टर पे तो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो फिलहाल ये न्यूट्रल कोई रोड है और ये जो स्टैंड है that is the insulating, insulating stand, right. अब आगे बढ़ते हैं। अब दूसरे स्टेप में आपको करना क्या है, इस रोड के पास, ये जो आपकी रोड थी जो किसके ऊपर रखी हुई थी, इंसुलेटिंग स्टैंड के ऊपर रखी हुई थी। भावनाओं को समझते रहना, ये इंसुलेटिंग स्टैंड है, बार बार नहीं लिखूंगा मैं, ठीक। इसके नियर आप कोई एक रोड लेके आए जिसके ऊपर कोई भी चार्ज हो, प्लस माइनस कुछ भी हो, लेकिन ध्यान रहे वो रोड इससे टच ना हो भाई। अगर टच होगी तो मेथड चेंज हो जाएगा, बाय the conduction बन जाएगा। और हमें करना क्या है, चार्जिंग बाय induction करना है, राइट। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, अब इसके पास जो आप रोड लेके आए, मान लेते हैं कि ये पॉजिटिव टाइप की रोड थी, तो आपके दिमाग में थोड़ा सा पहिया घूम गया होगा, पॉजिटिव चार्ज किस पे होता है, कौन से टाइप की रोड पे होता है, glass rod पे होता है, राइट। इस रोड का कोई भी नाम रख लो भाई, पी क्यू, इसका नाम भी पी क्यू ही होगा। तो जैसे ही आपने यही किया तो इसके बाद क्या हुआ कि यहाँ पर नेगेटिव चार्ज आ जाता है, जितने अमाउंट के थे उतने ही अमाउंट का नेगेटिव चार्ज यहाँ इकट्ठा हो जाएगा। क्यों, that is the rule. और रूल क्या कहता है कि जब एक चीज़ पे चार्ज था ही नहीं तो उस पर चार्ज कैसे आया, अब इस पर चार्ज नहीं आया, इसने पॉजिटिव ने क्या किया, उतने ही अमाउंट के नेगेटिव पैदा कर दिए, ठीक है, क्योंकि net amount of charge zero होता है, तो अभी भी जीरो है, देखो जितने प्लस उतने ही माइनस हो गए। अब क्या किया गया, तीसरे स्टेप में उसी रोड को लिया गया, राइट, और ये इसका इंसुलेटिंग स्टैंड भी रहा होगा, ठीक है। अब ये जो आपकी रोड है ये इसके पास ही रखनी है, इसको हटाना नहीं है, ध्यान रहे, कभी आप इसको हटा दो, इसको हटा, अगर हटाओगे तो फिर सारे का सारा मैकेनिज्म खराब हो जाएगा। ये आपकी पी क्यू कोई रोड थी, तो इस पर जितने भी नेगेटिव थे, चार थे, तो उतने ही अमाउंट के पॉजिटिव भी इकट्ठा हो जाएंगे, राइट। अब जब ऐसा किया तो हम इसको क्या करने वाले हैं, यहाँ पर अर्थिंग करने वाले हैं। अर्थिंग का मतलब क्या होगा, ड्रेनेज करना है। किसका ड्रेनेज करना है, पॉजिटिव चार्ज का। अब क्या किया गया, यहाँ पर जो रोड थी हमने अर्थिंग तो कर दी, राइट, ये किसके ऊपर रखी हुई थी, इंसुलेटिंग स्टैंड के ऊपर, राइट। ये हमारे कौन सी रोड थी, पॉजिटिव चार्ज की रोड थी, ठीक है। अब हमने क्या किया, अर्थिंग कर दी ना, तो ये जो नेगेटिव चार्ज था अब ये पूरी रोड पे फैल जाएगा। और फाइनली हम क्या करते हैं, इस रोड को रिमूव कर देते हैं, और हमारे पास जो लास्ट स्टेप में आंसर होगा वो एक सिंगल रोड होगी जो किस पे रखी होगी, इंसुलेटिंग स्टैंड पे रखी होगी, और उसके ऊपर कौन सा चार्ज होगा, नेगेटिव चार्ज होगा। सो ये आ गया आपका charged conductor. Are you getting my point? यानी कि it's a that phenomena by which charge get transferred from one object to another object without any touching is known as the charging by induction. Physical touching नहीं होना चाहिए।
राइट। अब इसमें भी बहुत सारे क्वेश्चन हो जाते हैं आपसे, कई बार एग्जामिनर जो है वो क्वेश्चनिंग कर लेता है कि हम कैसे जो हैं वो किसी भी रोड को पॉजिटिवली चार्ज बना सकते हैं। कैसा बना सकते हैं? पॉजिटिवली चार्ज। तो सिंपल है, पॉजिटिवली चार्ज बनाने के लिए किस तरह की रोड चाहिए? नेगेटिव टाइप की। तो ध्यान रहे इस क्वेश्चन में मेन जो ट्विस्ट है, जो पीस है ना, वो क्या है कि हम रोड को हमेशा डिफरेंट मानेंगे या फिर रिवर्स मानते हैं। उसने बोला कि पॉजिटिवली चार्ज बनाओ, then you carry a negatively charge rod, यानी कि हमें यहाँ पर कौन सी रोड लेनी पड़ेगी? नेगेटिव। और अगर वो कहते हैं नेगेटिवली चार्ज बनाओ तो आपको यहाँ पर कौन सी रोड लेनी पड़ेगी? पॉजिटिव। यानी कि हमेशा क्वेश्चनिंग का उल्टा रोड आपको जो है वो कंसीडर करना होगा, राइट। इसके अलावा एक छोटे सा क्वेश्चन और कर लेता हूँ मैं। जैसे हमारे पास कोई टैप है, उस टैप से पानी गिर रहा है, ठीक है, ये पानी नीचे गिर रहा है, तो आपने क्या किया, इसके सामने यहाँ पर एक ग्लास की रोड रख दी। तो ये बताओ क्या इस पानी का फ्लो ऐसे ही रहेगा या पानी का फ्लो थोड़ा सा हट के हो जाएगा? देखो ऐसे हो जाएगा, ऐसे, राइट। ये आपका क्वेश्चन है, क्या ये चीज़ ठीक है, आपको बताना है इसे। इसके अलावा उसने एक और क्वेश्चन किया है कि कैसे हम किसी पिथ बॉल को, किसको, pith ball, pith ball are the very small ball, आप इसको कह सकते हो अपने आप को समझाने के लिए, जो थर्माकोल की बॉल होती है, किसी गिफ्ट विफ्ट में देखी होगी कलरफुल, अगर हम उस पिथ बॉल को लेते हैं और उस पिथ बॉल को आप चार्ज करना चाहते हो पॉजिटिवली, तो क्या करोगे? तो आपको एक पिथ बॉल लेना, उसको इंसुलेटिंग स्टैंड पे रखना है और यहाँ पर इसके नियर क्या लेके आनी है, कौन सी रोड, नेगेटिव टाइप की। नेगेटिव टाइप की कौन सी होगी? ebonite की। तो ebonite की रोड आपको कंसीडर करनी पड़ेगी। इसके अलावा एक और क्वेश्चन आपसे कर सकता है, ये सारे क्वेश्चन आपको रीड करने हैं भाई, जितना रीड करोगे उतना ही ज़्यादा सीखोगे। तो इसमें क्या है, एक रोड है, राइट, या एक पिथ बॉल है, उसके साथ एक और पिथ बॉल रख दी गई, राइट। तो क्या इन दोनों पर या एक से दूसरे पे चार्ज जाएगा, या इससे इस पे, या इससे इस पे कैसे जाएगा, ये भी आपको रीड आउट करना है। Because ये सारे क्वेश्चन जो हैं ये सिर्फ टैली करने के हैं, आप इनको खुद टैली करोगे, मैं इसमें कोई आपको ज़्यादा कुछ बताने वाला नहीं हूँ, राइट। हाँ, एक क्वेश्चन और कर सकता है वो कि अगर हमारे पास दो जो हैं वो बॉल हैं, जैसे मैंने बताई, ठीक है, ये पिथ बॉल हैं, मैंने इन दोनों को इंसुलेटिंग स्टैंड पे रखा अलग अलग, मुझे इनमें एक को पॉजिटिव करना है, एक को नेगेटिव करना है, तो क्या किया जाए? सिंपल है, एक को पॉजिटिव नेगेटिव कैसे करना है, ऐसा तो नहीं कि दोनों को हटा देंगे, अभी तो दोनों जीरो जीरो हैं। तो आप क्या करोगे, इसके साथ यहाँ पर कोई रोड लेके आओगे, रोड जो है आपकी चॉइस की होगी, नेगेटिव लो या पॉजिटिव लो। जब आप यहाँ नेगेटिव लोगे तो इस पर कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव, तो ये पूरे की पूरी एक दूसरे से मिली हुई है, तो इस पर कौन सा आएगा, नेगेटिव। बाद में इन दोनों को सेपरेट कर दो, तो ये भी आपके लिए एक क्वेश्चन रहेगा, राइट। तो आज हम यहीं स्टॉप करेंगे because lecture जो है वो अभी स्टार्ट ही हुए हैं, कुछ और भी आने होंगे बच्चे जो हैं तो उनको भी ये वीडियो वायरल करनी होगी। तो जाहिर सी बात आज हम यहीं स्टॉप करेंगे और नेक्स्ट डे जो है नए टॉपिक के साथ आपके सामने पेश करेंगे। तो आज यहीं तक, बाय बाय।